नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पर आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। दिनांक 28 अगस्त 2020 आज हमारा टॉपिक है उपसर्ग हिंदी व्याकरण के अंदर। सबसे पहले हम बात करते हैं उपसर्ग की परिभाषा की। उपसर्ग वे शब्दांश हैं जो किसी शब्द के पूर्व या पहले जुड़कर उसके अर्थ में कुछ परिवर्तन ला देते हैं, जैसे परा प्लस जय पराजय, अनु प्लस शासन अनुशासन, अनु प्लस वाद अनुवाद, अति प्लस काल अतिकाल आदि। उपसर्ग अधिकांशतः संस्कृत भाषा के तथा कुछ हिंदी भाषा के तद्भव उपसर्ग होते हैं। इसके अलावा कुछ उपसर्ग अरबी और फारसी भाषा के भी हैं। उपसर्गों का उपयोग वाक्य में स्वतंत्र रूप से नहीं होता है, ये शब्दों के प्रारंभ में जुड़कर ही प्रयुक्त होते हैं। बात करते हैं आगे अगले पॉइंट में, तो संस्कृत तथा हिंदी के उपसर्ग के अंदर देखें तो अति, अ, अन, अधि, अनु, अप, अव, आ, उत, उद, उप, कु, क, दु, दुर, दुस, अभि, नी, निर, परा, परि, प्र, प्रति, वि, सम, सु, अध्य, उन, औ, बिन, भर। अब बात करते हैं अरबी फारसी के उपसर्ग की। तो अल है कम, ला, गेर, खुश, दर, ना, बद, बर, बे, हम, बा, बै, बिला, सर, हर। दोस्तों आगे देखते हैं उपसर्ग के मोस्ट टॉपिक के बारे में। तो उपसर्ग है, उपसर्ग हिंदी के अंदर तीन प्रकार के होते हैं। सबसे मोस्ट बात है, एक नंबर संस्कृत के उपसर्ग, दो नंबर हिंदी के उपसर्ग, तीसरे होते हैं विदेशी उपसर्ग। तो ये था आज का टॉपिक उपसर्ग के बारे में। उपसर्ग हैं वो हमारे हिंदी भाषा के अंदर बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं दोस्तों, इसलिए हमें हिंदी व्याकरण का ज्ञान प्राप्त करने के लिए उपसर्ग का ज्ञान है वो बेहद महत्वपूर्ण है। दोस्तों आज का टॉपिक आपके लिए हिंदी व्याकरण का था उपसर्ग। ये आपको कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा तो आप लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें। सभी दोस्तों को सेंड करें जिससे हमारा चैनल है वो आगे बढ़े। आशा और उम्मीद आप सभी से जुड़ी हुई है दोस्तों, तो आप सभी हमारा सहयोग करें हमारे चैनल को आगे बढ़ाने में। और हम नेक्स्ट टॉपिक के लिए कल तक का वेट करते हैं और कल और नया टॉपिक लेकर आएंगे आपके लिए। तब तक आप सभी हैं वो स्वस्थ रहें, खुश रहें, आगे बढ़ते रहें। जय हिंद दोस्तों, जय माँ सरस्वती। खुश रहें, स्वस्थ रहें, जय हिंद।